हरिओम मेरे प्रिय Vrishabh rashi के जातक जातिकाओं, सितंबर का दूसरा सप्ताह 9 सितंबर से लेकर 15 सितंबर तक का समय आप लोगों के लिए कैसा रहेगा, इस सप्ताह किस प्रकार के शुभ योग बनेंगे और किस प्रकार की बड़ी सावधानियां आपको इस सप्ताह बरतनी होगी। सूर्य बुध की युति से बुधादित्य राजयोग से मेहरबान होंगे ये ग्रह और तरक्की और लाभ खूब कमाएंगे। चलिए जानते हैं, तमाम जानकारी देने का प्रयास करेंगे। तो शुरुआत सप्ताह की जो होने वाली है साथियों, आपको पेट से संबंधित या गले से संबंधित समस्याएं कुछ परेशान कर सकती हैं। पुराने मित्र और रिश्तेदारों से थोड़ा सा तनाव हो सकता है और किसी स्त्री के द्वारा आपको कुछ नुकसान भी हो सकता है। तो किसी भी स्त्री पर आंख मूंद कर भरोसा ना करें, खासकर पैसों के लेन देन से। और जीवन साथी के साथ भी आपके मतभेद इस दौरान हो सकते हैं। सरकारी अधिकारियों से आपको वाद विवाद करने या उलझने से बचना चाहिए इस सप्ताह। और इसके साथ ही जो नौकरी, अ, बदलने का प्रयास करना चाहते हैं उनको इस समय ये अपनी योजना टाल देनी चाहिए। धन जो है किसी को उधार देने से सप्ताह बचना चाहिए। और कई ऐसे लोगों की सच्चाई आपके सामने आएगी जिनके बारे में आपने कभी सोचा नहीं था। संतान के स्वास्थ्य पर थोड़ा ध्यान देना होगा। 12 सितंबर 13 सितंबर आपको तगड़ा रहने वाला, लाभकारी रहने वाला, धन बड़ी मात्रा में मिलेगा, मोटा पैसा कमाएंगे बड़े व्यापारी, छोटे व्यापारी, दुकानदार खूब बड़ी मात्रा में। और जो कानूनी मामलों में आप फंसे हुए थे उसमें आपको विजय मिलने वाली है। शिक्षा भी स्टूडेंट्स के लिए प्रतियोगी परीक्षाओं में अच्छा, अ, रिजल्ट आने वाला है। लव लाइफ भी काफ़ी शानदार दिखाई दे रही है। लव टू मैरिज के योग बने हुए हैं। साथ ही किसी का अगर पार्टनर रूठ कर चला गया था तो वापस आने की संभावना यहाँ पर बनी हुई है, उनका प्यार, अ, वापस आने वाला है। साथ ही माता भी आपसे खुश रहने वाली है। रुका हुआ धन इस सप्ताह आपको मिलने वाला है। 14 सितंबर 15 सितंबर विदेश यात्रा हो सकती है। सरकारी आपके रुके हुए काम बन सकते हैं। लोगों का सहयोग इस सप्ताह आपको मिलेगा। संतान के मोह में आकर अत्यधिक खर्च करने से आपको बचना चाहिए, नहीं तो आपकी संतान आपको अत्यधिक धन हानि करवा सकती है, दिक्कतें दूर हो, होने वाली हैं। साथ ही जीवन साथी का भी सप्ताह के अंत में 14 और 15 सितंबर को सहयोग मिलेगा और जीवन साथी के साथ मतभेद दूर हो जाएंगे। और इस सप्ताह को मंगलकारी बनाए रखने के लिए दुर्गा चालीसा का पाठ करना और गणेश जी को दुर्वा अर्पित करना आपके लिए मंगलकारी सौभाग्यशाली रहने वाला है। कमेंट सेक्शन में जय गणेश जरूर लिखिएगा दोस्तों।